सो हेलो my dear कॉमियंस, कैसे हो यार? मुझे उम्मीद है कि मस्त होंगे, झकास होंगे, बिंदास होंगे, हमेशा की तरह आजाद होंगे, मुस्कुराते बहुत ही प्यारे लग रहे होंगे। और इस मुस्कुराहट को बनाए रखने के लिए बहुत ही खास वीडियो लाया हूं मैं। तो निक्कू भैया आए हो, क्या खास लाए हो? तो देखिए, अगर मान लीजिए आपके, क्योंकि अभी आप स्टूडेंट होंगे या तो फिर अगर आप सैलरीड एम्प्लॉयड हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप स्टूडेंट हैं, क्लास ट्वेल्थ में है, इलेवेंथ में, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके पेरेंट्स के लिए, आपके भाइयों के लिए, जो आपके बड़े-बड़े भैया लोग होते हैं, बड़ी-बड़ी दीदी होती हैं, या आपकी मम्मी है, इन सब के लिए जरूरी है। तो उनको ये वीडियो आप जरूर दिखा सकते हो। और ये वीडियो किसके ऊपर है, वो है अगर सैलरी 15 लाख, इनफैक्ट 16 लाख में भी हो सकता है, तो और आप टैक्स बचाना चाहते हो तो ये वीडियो आपको एंड तक जरूर देखना है। समझ गए, टमट गए, ठीक है जी। इनफैक्ट 16 लाख तक भी है, मैंने एक बेस रखा है कि 15 लाख तक अगर आपकी इनकम है तो आप इसको जीरो कैसे कर सकते हो। इसके लिए मैं अपनी ओर से कुछ बातें आपको बताऊंगा। इसमें से कुछ बातें ऐसी हैं जो नॉर्मल है, जो सबको पता होती हैं, पर कुछ ऐसी नई बातें हैं जो बहुत कम लोगों को पता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर फाइनेंशियल अवेयरनेस बहुत कम है। जिसे कहते हैं ना कि भैया पहले तो हमारे यहाँ ये चल रहा है कि भाई लोग लिटरेट तो हो, है ना, एजुकेशन तो पहले सब तक पहुंचे, फिर फाइनेंशियल एजुकेशन भी पहुंचे, मगर अपन तो इंटेलोकॉमियंस है ना, हैशटैग कॉमियंस, तो जाहिर सी बात है हम तक इसे पहले पहुंचाना है। तो ये वीडियो मैं लेकर आया हूं। अगर आपने अभी पढ़ाई शुरू की है तो आप सोच सकते हो कि यार ये कौन सा वीडियो है, टैक्स तो मुझे मालूम ही नहीं क्या होता है क्या नहीं होता। आप आराम से वीडियो देखिए, आपको कुछ बातें तो समझ में आ जाएंगी, और आज नहीं आएंगी तो कल आएंगी ना, कल भी तो सीखना ही पड़ेगा। तो आज देखते हैं ताकि फिर कल हमारे लिए आसान हो जाए। अब मैंने कहा कि भैया अगर आपकी सैलरी 15 लाख है या इनफैक्ट और मैं कहूं कि 16 लाख है, तब भी, तब भी, तब भी, और आप सैलरीड एम्प्लॉयड हैं, ध्यान रखिएगा सैलरीड यानी कि आपके यहां सैलरी आती है। तो लोग कहते हैं ना कि यार सैलरीड एम्प्लॉय, हमेशा मेरे जितने भी दोस्त हैं वो सब यही बात कहते हैं कि यार मेरे को ना टैक्स बचाना है भाई, कैसे बच सकता है, कोई तो आइडिया बता, कुछ तो बता, ठीक है। तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं, आपको इसको एंड तक देखना है, आपकी जरूर हेल्प होगी। पर सबसे पहली बात तो यह है कि भैया जी, भैया जी, भैया जी, इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा क्या 15 लाख को बेस लेकर, है ना, 16 लाख को बेस लेकर आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हो, है ना। मैं इसमें सबको कैलकुलेशन समझा दूंगा, मल्टीप्लीकेशन प्लस माइनस आप खुद भी कर सकते हो, तो ये आप कर लेना। 15 लाख के बेस पर ये वीडियो है ना। अब पॉइंट क्या है भैया कि सबसे पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए कि भैया जी अब हमारे पास दो टैक्स रिजीम है। एक होती है ओल्ड टैक्स रिजीम, क्या होती है ओल्ड टैक्स रिजीम जो पहले चलती थी, ठीक है जी। एक है हमारे पास न्यू टैक्स रिजीम। अच्छा, अब ये वीडियो में भैया अगर ये दो रिजीम है तो हमें कौन सी अपनानी है, यही अपने को समझना है, यही इस वीडियो का माध्यम है। कैसे आप कौन सी स्कीम को यूज कर कर आप अपने टैक्स को बचा सकते हो। सबसे पहली बात तो यह है कि भैया जो ओल्ड टैक्स है ये पहले चलती थी, ये न्यू टैक्स है। यानी कि अगर आप अपनी आईटीआर खुद भी भरना चाहते हो तो आप इस वीडियो को देखकर बिल्कुल भर सकते हो। बस थोड़ा सा जो आपकी सैलरी स्लिप आती है उसको अच्छे से समझिए, अपने एचआर के साथ बैठिए, जानिए कि उसके अंदर क्या-क्या कंपोनेंट जोड़कर आपकी सीटीसी बनी है, है ना। तो भैया जी न्यू टैक्स रिजीम आपकी ये डिफॉल्टली सेलेक्ट होती है। एक बार आपने अगर समझ लिया तो जाहिर सी बात है कि आप चाहोगे कि इनकम टैक्स की आईटीआर की वेबसाइट पे आप जाओ, है ना, इनकम टैक्स की वेबसाइट पे, और वहां आईटीआर भरो। तो आपको ध्यान रखना है कि भैया न्यू टैक्स डिफॉल्टली सेलेक्टेड मिलेगी। अगर आपको ओल्ड टैक्स पर जाना है तो इसको आपको चूज करना पड़ेगा ऑप्शन में से। समझ गए बात, समझ गए जी क्या कि भैया ये ऑप्शन में से चूज होगी, ये ऑटोमेटिक चूज रहेगी, तो आपको इसको चेंज करना पड़ेगा। अच्छा भैया जी ठीक है। अब ओल्ड टैक्स और न्यू टैक्स है तो कुछ तो नियम में बदलाव है, कुछ ना कुछ इनके स्लैब रेट में चेंजेस हैं, ठीक है जी। तो आइए पहले एक बार स्लैब रेट देख लेते हैं, फिर मैं आपको वीडियो शुरू करता हूं। तो देखिए, अच्छा हाँ, मेन बात तो यही है, जब मैं आपको ये बता रहा हूं कि 15 लाख या 16 लाख तक आप कमाते हैं तो जीरो टैक्स हो सकता है, तो पहली बात तो यह है कि बहुत लोग यकीन ही नहीं करेंगे। तो देखिए एक, एक मेम है, नहीं सच्ची मैं नहीं मानता। तो ऑफकोर्स अभी अगर आपको नहीं भी लग रहा होगा कि यार 15 लाख कमाने के बाद भी जीरो टैक्स हो सकता है, यार मेरे दोस्त तो 10 लाख में इतना सारा पैसा लगा दे रहे हैं, इतना सारा टैक्स चला जा रहा है, तो जी हाँ हो सकता है। आइए देखते हैं, है ना। Why you have fear when Nikku भैया is here. तो देखिए सबसे पहले तो अपन स्लैब रेट को समझते हैं। तो देखिए एक स्लैब रेट है, ये हमारा ओल्ड रिजिम के हिसाब से है, ठीक है जी। ये हमारा किसके हिसाब से, ओल्ड रिजिम के हिसाब से, और ये हमारा किसके हिसाब से, न्यू रिजिम के हिसाब से। ये मैं पहले से ही लिख के लाया हूं, तो ध्यान दीजिएगा। अगर आप ओल्ड रिजिम का टैक्स स्ट्रक्चर देखेंगे तो देखो सबसे पहले तो भैया 60 साल से कम, 60 साल और 80 साल के बीच में, और 80 साल से ज्यादा, यानी हमारे रेजिडेंट सुपर सीनियर सिटीजन हो जाते हैं। रेजिडेंट सीनियर सिटीजन जो 60 और 80 के बीच में, और जो 60 से छोटे हैं वो हमारे लिए इंडिविजुअल हो जाते हैं ना, सिटीजन है भैया वो। नाउ इनके पास एक स्लैब रेट होता है कि अगर 2.5 लाख तक आप कमा रहे हो तो किसी को कोई टैक्स नहीं देना भाई, बात ही खत्म। अगर आप 2.5 लाख से लेकर 3 लाख के बीच में कमा रहे हो तो आपको 5% देना है। अगर आप 3 लाख से 5 लाख के बीच में कमा रहे हो तो भी आपको 5% देना है, ठीक है जी। तो ये अगर आप देखोगे तो अगर मैं देखूं तो भैया 2.5 से 3 यानी कितना हो गया 50,000, 50,000 का 5% करेंगे 2,500 आएगा। फिर 3 से 5, 5% है भैया, तो इसमें अगर मैं 3 से 5 यानी कि 2 लाख का, 3 लाख से 5 लाख माइनस करोगे 2 लाख, 2 लाख पे 5% 10,000 का, यानी कि भैया मेरा 2.5 और 10 12,500 रुपए का मेरा टैक्स बनेगा अगर आपकी इनकम 5 लाख तक है तो। मगर अंडर सेक्शन में एक रिबेट है, अंडर सेक्शन 87 रिबेट, उसके अंतर्गत ये जो आपके, ये जो आपके रुपए है ना, ये आपके माफ हो जाते हैं। यानी कि एक तरीके से अगर आप ओल्ड रिजिम में हैं और चाहे आप इंडिविजुअल हैं, चाहे सुपर सीनियर हैं, चाहे सीनियर सिटीजन है, आपके, आपके, आपके ये वाले पैसे तो माफ हो गए, यानी कि 5 लाख तक किसी को कोई टैक्स नहीं लगेगा ओल्ड रिजिम में। अच्छा भैया जी, अब लेकिन अगर आप यहां पर आ जाते हो तो यहां पे आप देख रहे होगे कि 5 लाख के बाद पाँच लाख के बाद दस लाख वाले बीच में यहाँ पे कुछ रेट्स हैं, तो ये आप कैलकुलेट कर लेना, उसके हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि किसका कितना टैक्स बनता है। अब अगर मैं ध्यान दूँ, ध्यान जो देना है वो है न्यू वर्सेस ओल्ड में आपको किसको चूज करना है और कैसे टैक्स को जीरो बनाना है। तो देखेंगे अगर हम, तो भैया यहाँ पर इस पे तो जीरो हो गया, पाँच लाख तक तो कोई बात नहीं है, जीरो हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि बारह हजार पाँच सौ, इनको अगर आप टोटलिंग करोगे तो इनकी टोटलिंग कितनी आ रही है, बारह हजार पाँच सौ, इसका टैक्स रिबेट आपको गवर्नमेंट ने दिया हुआ है, ठीक है। तो ओल्ड रिजीम में फाइव लाख तक नील टैक्स है, ओके। कैलकुलेशन के हिसाब से आप देखोगे तो बारह हजार पाँच सौ आएगा। यहाँ तक बात क्लियर है, ओके भैया जी। अब आगे चलते हैं। अब आगे अगर आप देखोगे तो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, क्योंकि हमारा वीडियो किस पर है कि पंद्रह लाख तक अगर आप कमाते हो, पंद्रह लाख तक अगर आप कमाते हो तो आपका टैक्स कितना लगता है और उसको नील बटे सन्नाटा कैसे करते हो। तो देखिए अगर मैं गिनूं तो पाँच से दस लाख में ओल्ड रिजीम के अंदर जो रेट है वो बीस परसेंट है, ठीक है। तो अगर मैं पाँच से दस लाख गिनूं तो कितना होता है, पाँच से दस लाख पाँच लाख होता है, ten lakh minus five lakh पाँच लाख। अब इस पाँच लाख पे बीस परसेंट का टैक्स लगेगा, तो पाँच लाख पे बीस परसेंट कितना हो गया, एक लाख रुपए। फिर हम पंद्रह लाख के लिए वीडियो बना रहे हैं तो भैया जी दस लाख से अबव पे थर्टी परसेंट, तो दस के बाद बीस लाख हो जाए, तीस लाख हो जाए, जितने भी लाख होगा उसको दस से माइनस करोगे, जितना भी आएगा उस पर थर्टी परसेंट। तो हम पंद्रह लाख का बेस ले रहे हैं, तो भैया पंद्रह में से दस माइनस किया तो फाइव लाख, लेकिन इस फाइव लाख पे कितना परसेंट लगेगा, थर्टी परसेंट, तो थर्टी परसेंट कितना हो गया, डेढ़ लाख। तो अगर मैं इन दोनों की टोटलिंग करूँ, क्योंकि ये तो हमारा फ्री हो गया, ये तो हमें 87 अंडर सेक्शन 87 के अंतर्गत रिपेट मिल जाएगा, तो भैया इसके अंदर देखूँगा तो ये कितना हो गया, ढाई लाख। यानी कि अगर मैं ओल्ड रिजिम में जाऊँ और पंद्रह लाख रुपए कमाऊं तो मेरा ढाई लाख का टैक्स बनता है नॉर्मल वे में, ठीक है। हालाँकि अगर आप ये वाली रिबेट नहीं लोगे तो ये भी इंक्लूड हो जाएगा। मैं एक एग्जाम्पल के लिए आपको बता के चल रहा हूँ, है ना, नॉर्मल अपन समझ रहे हैं, अभी अंदर इसकी डिटेलिंग करेंगे, ठीक है जी, ओके। क्योंकि अगर आपकी salary ऊपर हो गई तो आप इस ये वाला रिबेट नहीं ले पाओगे, है ना। नाउ आगे बढ़ते हैं भैया जी, तो अब आगे चलते हैं, तो आगे देखिए क्या है, न्यू रिजिम। न्यू रिजिम है तो न्यू रिजिम में क्या है भैया, तो न्यू रिजिम में एक बहुत ही सिंपल सी बात है कि भैया जी तीन लाख तक तो कुछ नहीं है, तीन लाख से लेकर छह लाख तक पांच परसेंट है, फिर छह लाख से नौ लाख तक भी आपका दस परसेंट है। पर इसके अंदर भी एक लोचा है। क्या लोचा है भैया कि अगर आप सेवन लाख तक लेते हो, अगर आपकी इनकम सेवन लाख के अंदर अंदर है तो फिर आपको कोई टैक्स नहीं भरना। भैया क्यों? क्योंकि ये देखिए, ये देखिए अंडर सेक्शन 87 ए ये कहता है कि भाई सेवन लाख तक आपको कोई टैक्स नहीं भरना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आप ध्यान दें तो भैया न्यू टैक्स रिजिम में फाइव लाख तक कोई टैक्स नहीं भरना, new tax sorry old tax regime में फाइव लाख तक कोई टैक्स नहीं भरना, न्यू टैक्स रिजिम में सेवन लाख तक कोई टैक्स नहीं भरना। तो आपको लगेगा यार न्यू टैक्स रिजिम तो बहुत ही अच्छा है। तो जी हाँ, जिनकी भी इनकम सात लाख या उससे कम है उनके लिए यहाँ तक की बात ठीक है। थोड़े से और भी पॉइंट है जो अपन थोड़ा अंदर पढ़ेंगे, है ना, जैसे अगर किसी की इनकम साढ़े सात लाख है या कुछ और भी है तो वहाँ तक वो नील हो सकता है। पर अभी बेसिक पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये समझ गए कि ओल्ड टैक्स रिजिम अगर मैं चूज करता हूँ और मेरी इनकम पाँच लाख या उससे कम है तो जीरो टैक्स। अगर मैं न्यू टैक्स रिजिम चूज करता हूँ तो मेरी इनकम सात लाख या उससे कम है तो जीरो टैक्स। बेसिक बात में चलते हैं। लेकिन अगर सात लाख के आगे आ जाए, क्योंकि हमारा बेस क्या है, पंद्रह लाख है, है ना, तो पंद्रह लाख में हमने यहाँ एक तरीके से ऐसी नॉर्मली कैलकुलेशन में ढाई हजार रुपए निकाले। अब यहाँ कैलकुलेट करते हैं भैया, तो सात लाख तक मेरा टैक्स नील है। अब देखिए छह लाख से नौ लाख वाला जो जो क्राइटेरिया आ रहा है उसमें दस परसेंट का टैक्स है, लेकिन मेरा सात लाख तक नहीं है तो सात से नौ वाले पे तो लगेगा ना, तो सात लाख से नौ लाख कितना हुआ, दो लाख, दो लाख पे दस परसेंट बीस हजार, यानी मेरा बीस हजार का टैक्स लगेगा। फिर नौ लाख से लेकर बारह लाख तक के बीच में कितना टैक्स है, पंद्रह परसेंट है भैया, तो नौ लाख से बारह लाख यानी तीन लाख का डिफरेंस, इस पे पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा यानी पैंतालीस हजार रुपए, ये आ गया पैंतालीस हजार रुपए। फिर भैया जी अगर बारह लाख से आप आगे चलते हो तो बारह से पंद्रह के बीच में आपका बीस परसेंट है, बीस परसेंट और पंद्रह के बाद का तीस है, तो, तो अभी हम ले नहीं रहे, हमारा बेस पंद्रह लाख है। तो बारह से पंद्रह कितना हो गया, तीन लाख का डिफरेंस, इस पे कितना परसेंट लगेगा, बीस परसेंट, तो तीन लाख पे बीस परसेंट साठ हजार, यानी कि अगर मैं यहां टोटलिंग करूं तो एक लाख पच्चीस आ रहा है और यहां पे तो ढाई लाख आ रहा था। तो अब मुझे लगेगा कि यार ओल्ड रिजिम तो बहुत ही बेकार है क्योंकि इसमें तो बहुत ज्यादा टैक्स आ रहा है, तो न्यू टैक्स रिजिम मेरे लिए बहुत ही अच्छा है। जी हां, अगर आपने कहानी सुनी होगी खरगोश और कछुए की, खरगोश दौड़ता है पहुंच जाता, लगता है अब तो मैं जीत ही गया। तो अगर आप भी ये सोच रहे हो कि यार न्यू टैक्स रिजिम है, ज्यादा झंझट वंझट अब कुछ नहीं करनी, न्यू टैक्स रिजिम के हिसाब से जाएंगे अपन, तो यहां पर आप वही खरगोश वाली गलती करोगे कि भैया वो रेस लाइन से पहले सो गया कि यार अब आएगा कछुआ देखेंगे, हम तो जीत गए। तो यहां पर क्या होगा कि धीरे धीरे जब कछुआ चलता जाएगा और रेस एंड में आएगी तो हो सकता है कछुआ जीत जाए। अभी आपको कछुआ लग रहा है कि भैया बहुत ज्यादा टैक्स पे करवा रहा है और खरगोश लग रहा है कि कम टैक्स पे करवा रहा है, लेकिन अब कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान देनी है। उन्हीं चीजों की वजह से अगर आप पंद्रह लाख भी कमा रहे हो तो टैक्स आपका जीरो हो सकता है। कैसे? तो चलें, अभी तो लग रहा है कि न्यू टैक्स रिजिम ठीक है, ओल्ड गड़बड़ है। अब आइए चेक करते हैं। तो इनकम टैक्स में बहुत सारे रूल्स होते हैं, इसमें हमें कुछ मिलते हैं एग्जेम्पशंस, कुछ क्या मिलते हैं एग्जेम्पशंस, कुछ मिलते हैं हमें डिडक्शन, कुछ क्या मिलते हैं एग्जेम्पशंस, कुछ मिलते हैं डिडक्शंस। भैया एग्जेम्पशन और डिडक्शन क्या है? तो एग्जेम्पशन का मतलब है कि इतने पैसे आपके माइनस हो जाएंगे। डिडक्शन का मतलब है कि अगर आपके सैलरी में वो कंपोनेंट, डिडक्शन में क्या होता है कि उतनी चीजें आपको माइनस हो जाती है। एग्जेम्पशन में ये होता है कि इनमें से कुछ चीजें आपके सैलरी में इंक्लूडेड होंगी तो वो आपको सैलरी में से माइनस करने का अधिकार मिल गया। बेसिक पॉइंट ये है। तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपकी एनुअल सीटीसी है पंद्रह लाख। अगर आप जोक्स देखते होंगे, मेम्स देखते होंगे, तो लोग बहुत सारे ऐसे मेम बनाते हैं, जोक्स बनाते हैं ना, शॉर्ट्स बनाते हैं कि भाई <laughs> एच आर सीटीसी तो इतना सारा बताती है और जब इन हैंड सैलरी आती है तो इतनी सी आती है। क्यों? तो उसकी वजह है जो आज हम समझेंगे। एनुअल सीटीसी का मतलब है कॉस्ट टू कंपनी, कि आपको जब कंपनी कोई पैसे पे करती है तो आपकी जो सैलरी स्लिप होती है ना उसमें लिखा होता है कि एनुअल सीटीसी इतनी है, लेकिन आपके अकाउंट में पैसे थोड़े कम आते हैं, उसकी वजह है। और कई बार पैसे कम आते हैं क्योंकि आप बहुत सारे सेविंग करते हो जिससे आपकी टैक्स भी बचती है। तो मजाक तो अपनी जगह सही है, लेकिन अगर मान लीजिए आपकी एनुअल सीटीसी बहुत ज्यादा है और उसके बाद आपके अकाउंट में पैसे कम आ रहे हैं, लेकिन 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 वो पैसे इसलिए कम आ रहे हैं क्योंकि आपने कहीं इन्वेस्ट किया है, आपने कहीं पैसे ऐसी जगह लगाए हैं जो कि बाद में बेनिफिट देंगे, तो वो, वो सही चीज है, है ना। तो वही चीजें कर कर ही हम अपने टैक्स को जीरो कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। मान लीजिए मैंने कहा कि आपकी एनुअल सीटीसी पंद्रह लाख है, अगर आप में से किसी की सोलह लाख है तो आप सोलह लाख मान के कैलकुलेट कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे आपकी जीरो हो सकती है। ठीक है, तो भैया जी मेरी एनुअल सीटीसी है। अच्छा, इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता होता है, कई कंपनीज इसको, अ, नहीं भी करती हैं तो आप प्लीज अपनी कंपनी से बात कीजिए और देखिए। तो सबसे पहला एग्जेम्पशन, अगर आपकी salary 15 लाख है तो इसका 50 परसेंट कितना हुआ भैया? इसका 50 परसेंट बहुत ही सिंपल है, साढ़े सात लाख हुआ। तो एक एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, पीएफ में एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन देख लीजिएगा, एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, एम्प्लॉयर आपका नहीं, एम्प्लॉयर जो आपके ओनर होंगे उनका कंट्रीब्यूशन होगा 12 percent of basic up to 7.5 lakh, यानी कि जो आपकी बेसिक salary है। अब देखिए अगर मेरी सीटीसी 15 लाख है तो ऐसा माना जाता है जो भी नॉर्मल कंपनीज फॉलो करती है वो 50 परसेंट आपकी बेसिक salary प्लस डीए रखती हैं, तो 50 परसेंट आपका इसके अंदर आता है। तो 15 लाख में से साढ़े सात लाख आपकी बेसिक होगी, बाकी कुछ चीजें एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इंक्लूडेड की गई होंगी। तो भैया इस इस 15 लाख में से अपन मान के चल रहे हैं 50 परसेंट आपका बेसिक का होगा, तो उस 50 परसेंट का, उस 50 परसेंट का एनुअल सीटीसी का 50 परसेंट जो है उस पे आप चाहो तो 12 परसेंट एम्प्लॉयर अगर आपके पैसे जमा करता है तो उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाता है। तो अगर मैं साढ़े सात लाख का 12 परसेंट निकालूं तो नब्बे हजार, तो एम्प्लॉयर ने आपकी ओर से जमा किए हैं, तो भैया ये आपको एग्जेम्पशन मिल जाता है, तो आप अपनी salary में से माइनस कर सकते हो जो एनुअल सीटीसी दिख रही है। तो भैया उसमें से मैंने माइनस किया तो चौदह लाख दस हजार। ये दोनों ही ओल्ड टैक्स और न्यू टैक्स दोनों ही रिजीम में ये अलाउ है, दोनों में ही आप एग्जेम्पशन ले सकते हो। तो इसमें भी ले लिया मैंने, इसमें भी ले लिया। अब मेरी salary कितनी दिख रही है, चौदह लाख दस हजार, जिसपे टैक्स लग सकता है। मैंने कहा हाँ जी भैया, तो मेरी ग्रॉस salary आपको चौदह लाख दस हजार दोनों ही केस में दिख रही है। अब आता है रियल गेम। अब और भी बहुत सारे एग्जेम्पशंस होते हैं जो कि जो कि ओल्ड टैक्स में तो मिल रहे हैं, न्यू टैक्स में नहीं मिल रहे, उन्हीं को आपको समझना है। आइए देखते हैं। अंडर सेक्शन 10 के अंदर सबसे पहला, और ये तो सबको पता होता है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एचआरए। ये कंपोनेंट लगभग हर एम्प्लॉय को पता होता है कि भैया एचआरए मतलब कि कंपनी आपको आपके salary जो सीटीसी का पार्ट है ना, सीटीसी का, इसी में एचआरए भी इंक्लूडेड होता है कि आप कहीं भी रहोगे ना भाई, कहीं भी काम करोगे तो रहोगे, हाउस रेंट अलाउंस कहते हैं इसको, तो कंपनी आपको उसके लिए भी कुछ पैसे देती है, ठीक है। तो इसका एग्जेम्पशन अलाउ है, मगर इसके अंदर तीन कंडीशन होती है। पहला भैया एचआरए जो आप रिसीव कर रहे हो कंपनी से वो, फिर दूसरा rent minus ten percent of basic and DA, तो ये माइनस करोगे आप। Then उसके बाद थर्ड है 40 या 50 परसेंट, अगर आप मेट्रो सिटीज में रह रहे हो, नॉन मेट्रो सिटीज में रह रहे हो, तो उसका एक परसेंटेज होता है कि भाई उस उस सिटी का किराया क्या है, उसके हिसाब से आपका परसेंटेज काउंट होता है। इन तीनों में जो भी लोवेस्ट होगा, इन तीनों में जो भी लोवेस्ट होगा वो वाला अमाउंट आपको ले लेना है, ठीक है जी। इन तीनों में जो भी लोवेस्ट होगा वो वाला अमाउंट आपको लेना है, ठीक है। पर मंथ के बेसिस पे आप कैलकुलेट करके पर एनम के बेसिस में इसको कन्वर्ट कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके एचआरए की क्या वैल्यू आनी चाहिए। अब ये देखो तीन लाख से बहुत ज्यादा भी आ सकती है, डिपेंड करता है आपके सीटीसी में कितना एचआरए है, क्या आपका एरिया है इसके ऊपर, तो ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। मैं एक नॉर्मल एजम्पशन के साथ इसको तीन लाख ले जा रहा हूँ। किसी के लिए भैया ये तीन लाख की जगह ढाई लाख भी हो सकता है, कोई दो लाख भी कर सकता है, ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। हम एज्यूम करके चल रहे हैं जो नॉर्मल कैलकुलेशन के हिसाब से चेक किया जाता है, तो माना जाता है कि भाई तीन लाख रुपए मतलब पच्चीस हजार रुपए पर मंथ का आपका खर्चा बन रहा होगा अगर आपकी इतनी salary है और आप अगर मेट्रो सिटीज में रह रहे हो।
नॉन मेट्रो में अपना अपना चेंज हो सकता है, तो इसको आप अपने हिसाब से चेंज कर लेना। तो मैं मान के चल रहा हूं तीन लाख रुपए, ठीक है भैया जी, ओके भैया जी। तो ये भी एक एग्जाम्पशन हो गया। देन एलटीए, ये भैया इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोगों को हमने देखा है वो इसको नहीं लेते, जिसको नहीं लेते मैं उसको रेड से कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। एलटीए लीव ट्रेवल अलाउंस, यानी कि आपको कंपनीज ना सीटीसी के अंदर आपके एलटीए का भी एक अमाउंट जुड़ा होता है। आपको प्लीज अपनी सैलरी स्लिप को पूरा चेक करना है। अगर आप स्टूडेंट हो तो अपने पेरेंट्स से कहिए उनकी सैलरी स्लिप देखिए, और अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो ये आपका मौका है कि आप अपने पेरेंट्स को जब एक्स्ट्रा नॉलेज दोगे तो उनको खुशी होगी कि यार देखो बच्चे ने हमें ये बता दिया, दुनिया नहीं बता रही थी, समझ रहे हो। फिर वो भी कहेंगे इंटेलो कॉमियंस है भाई मेरा बच्चा तो, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। तो क्या है कि अगर आप चार साल में दो बार एलटीए क्लेम कर सकते हो। एलटीए में क्या होता है कि कंपनी ना आपके सैलरी के अंदर या सीटीसी के अंदर कुछ अमाउंट इंक्लूड कर देती है कि आप इधर से उधर जा रहे होगे तो आने जाने का जो खर्चा, लीव ट्रेवल अलाउंस, तो इसमें आपको, आपको जितना भी आप खर्च करते हो वो आपको मिल सकता है। लेकिन मैं एक नॉर्मली लेकर चल रहा हूं कि जितना आपका कंपोनेंट है पचास हजार आपने ये यूज किया होगा। किसी के में ये एलटीए साठ भी हो सकता है, सत्तर भी हो सकता है, तो आप वो भी यूज कर सकते हो, है ना, उतना अमाउंट लिख सकते हो, लेकिन उतना खर्चा आपका होना चाहिए, ये नहीं कि आप गए ही नहीं और आपने क्लेम कर लिया, है ना, ये थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। तो भैया अगर आप ट्रैवलिंग करोगे लीव के दौरान तभी तो ये यूज करोगे, अदरवाइज कैसे होगा। और चार साल में दो बार होता है, इसको लोग छोड़ देते हैं, प्लीज याद रखिए इसको आपको पक्का लेना है। ये पचास से ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, डिपेंडेंट ऑन कि सीटीसी में आपका कितना दिख रहा है, ओके। और फिर आपको घूमना वूमना भी है, ऐसा नहीं कि बस घर में ही बैठे हुए हैं, ओके। चलिए फिर children education allowance, children hostel allowance, ये भी अवेलेबल होता है दो किड्स के ऊपर। एजुकेशन में आपके पास सौ रुपए है पर मंथ है ये, है ना, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह से बारह सौ और दो है तो चौबीस सौ। फिर ऐसे ही टू किड्स हैं, तीन सौ रुपये आपको हॉस्टल अलाउंस मिलता है, तो आप अगर मान लीजिए तीन सौ है तो आप इसको बारह से मल्टीप्लाई करते हो, ये एक मिनट, अगर दो चिल्ड्रन है तो ये सात हजार दो सौ हो जाएगा, ठीक है। अगर दो चिल्ड्रन है तो ये कितना हो जाएगा, सात हजार दो सौ हो जाएगा, ओके। ये दो चिल्ड्रन है, ठीक है, तो दो हो गया तो दो सौ, दो सौ इंटू बारह ये, और तीन सौ दो है तो छह सौ, छह सौ इंटू बारह तो सात हजार दो सौ, ठीक है। देन उसके बाद एक रिम्बर्समेंट भी आता है, अगर ये आपके में अलाउ है। देखिए ये चीजें ऐसी होती हैं जो कि आपको अपनी सीटीसी में देखनी है, है ना। तो अगर ये आप करते हो, रिम्बर्समेंट कैसा है, जैसे मील कूपन आपको मिलते हैं, कार लीज या मोबाइल, इन सब की कुछ रिपेयरिंग के लिए अगर आपको कोई, अ, क्या बोलते हैं रिम्बर्समेंट मिलता है, तो वो भी, वो भी आप चाहो तो ये एग्जाम्पशन के अंदर काउंट होता है, तो आप इसको हटा सकते हो, ठीक है जी। पांच हजार रुपए। नॉर्मली क्या होता है, मोस्टली की बात कर रहा हूं मैं, उनको ये सारे अवेलेबल नहीं होते हैं तो वो लोगों को नहीं मिलता, इसलिए मैं मान के चल रहा हूं कि अपन ने इसको नहीं लिया, ठीक है। मैंने क्या मान लिया कि इसको नहीं लिया। अगर आपके सीटीसी में इंक्लूडेड है तो आपको जरूर लेना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं इसको नहीं लेता हूं तो इसको मैंने छिपा दिया, मैंने लिखा इसलिए है क्योंकि अगर किसी के में है तो भाई वो इस बात को ध्यान रखें, ठीक है। अभी मैं इसको हटा देता हूं। तो अब अगर मैं एग्जाम्पशन सब कुछ माइनस कर लूं तो अब देखिए चौदह लाख दस हजार है, तीन लाख रुपए माइनस किया, पचास हजार रुपए माइनस किया तो कितना हो गया साढ़े तीन लाख। साढ़े तीन लाख मैंने माइनस किया तो दस लाख साठ हजार मेरे पास अब मेरी नेट सैलरी आ गई। अगर मैं न्यू टैक्स रिजिम में जाऊँ तो भैया ये कुछ अलाउ ही नहीं है, आपको कोई एग्जाम्पशन अलाउ नहीं है, जयराम जी की। तो भैया चौदह लाख दस हजार ही आपकी सैलरी दिख रही है, ठीक है जी। अब बढ़े आगे, अब आती है बारी डिडक्शन की। यहां पर क्या है, डिडक्शन में थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना है कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, यहां पर आपका रोल ज्यादा है। इसमें से पहला जो डिडक्शन है वो है अंडर सेक्शन 16। ये दोनों ही केस में अलाउ है कि अंडर सेक्शन 16 में आपको एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल रहा है, जो भी आपकी सैलरी है उसमें पचास हजार हटा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए स्टैंडर्ड डिडक्शन में पचास हजार, और खुशी की बात यह है कि ये दोनों में ही अलाउ है, चाहे न्यू हो, ये ओल्ड है भैया, है ना, भूल मत जाना, और ये न्यू है, तो दोनों में किसी में भी आप रहोगे तो आपको अलाउ है, यानी पचास हजार रुपये आप इस अपनी सीटीसी में से इसको माइनस कर सकते हो, तो आपकी सैलरी थोड़ी कम हो जाएगी। अब उसके बाद के जो पॉइंट्स है ये आपको ध्यान देना है, अगर आपने किया होगा तो आप डिडक्शन कर पाओगे, नहीं किया होगा तो नहीं कर पाओगे। मैं मान के चल रहा हूं जैसे interest on home loan under section 24 के अंतर्गत आता है, इसमें आपको 2 लाख तक का अलाउ है डिडक्शन। ऐसे ही अगर आपको लॉस हो रहा है let out property पे तो उस पर भी let out property क्या है, मान लीजिए आपने किसी को किराए पर कोई प्रॉपर्टी दे रखी है लेकिन उस पर आपको लॉस हो रहा है क्योंकि वो किराए पर नहीं चढ़ा हुआ है, तो मान के चलिए अगर उसमें भी अप टू 2 लाख तक आपको लॉस हो रहा है, तो दोनों नहीं, दोनों में से कोई एक, क्योंकि इस सेक्शन के अंदर अंडर सेक्शन 24 के अंदर ये दोनों ही पॉइंट्स कवर होते हैं, तो इन दोनों में से कोई भी एक में आप ऑप्शन चूज कर सकते हो और आप मैक्सिमम जो डिस्काउंट ले सकते हो या डिडक्शन ले सकते हो, डिस्काउंट नहीं बोलेंगे डिडक्शन बोलेंगे, वो 2 लाख रुपए का ले सकते हो। अब मान लो भैया मेरा इंटरेस्ट ऑन होम लोन इतना होता ही नहीं है तो फिर ये कम हो जाएगा यार। हम ये मान के चल रहे हैं कि अगर आपकी 15 लाख सैलरी है तो आप इतना करके चलोगे, अगर नहीं चलोगे तो कम हो जाएगा, फिर टैक्स भरना पड़ जाएगा, ठीक है जी। तो इसका डिडक्शन आपके पास अलाउ है 2 लाख रुपए। एक आपको 80 सी अलाउ है, ये सबको पता होता है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये मोस्टली लोगों को पता होता है। अगर आपको ये भी नहीं पता तो बहुत गलत बात है, इतनी फाइनेंशियल लिटरेसी तो आपको रखनी पड़ेगी। तो देखिए एचआरए लगभग लगभग सबको पता होता है, 80 सी भी सबको पता होता है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे आपका एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, यानी हम जब प्रोविडेंट फंड में पैसे डालते हैं, PPF, home loan principal, ELS, अगर आपने होम लोन ले रखा है उसका प्रिंसिपल अमाउंट का भी है, ईएलएस ये आपके मार्केट से रिलेटेड है, ठीक है जी। यूलिप, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम, अगर आपने अपनी लाइफ का इंश्योरेंस करा रखा है बच्चों का, NSC, post office, FO etcetera, और भी बहुत सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। तो इसके अंदर ये सारी चीजों का कंपोनेंट है। अगर आपने कोई टैक्स सेविंग एफडी करा रखी है तो वो सारी चीजें इसके अंदर कवर होती हैं। तो अगर इन सब जगहों में आपने पैसा लगा रखा है, ठीक है, तो आप 1.5 लाख रुपए तक बचा सकते हो। यानी कि ये भी आपको डिडक्शन में मिल जाएगी, आपकी सीटीसी में ये भी माइनस होगा, आपका जो सैलरी बन रहा है उसमें से ये भी माइनस होगा। लेकिन ये क्या है, ये एक प्रकार की इन्वेस्टमेंट है, आप अपनी जेब से पैसा लगा रहे हो तब जाके आपका टैक्स बचेगा, ये आपको ध्यान रखना है भैया। ओके डन है जी, यहां तक तो अपन पहुंच गए। ओके, तो ये यहाँ पे, लेकिन न्यू में ये भी अलाउ नहीं है, न्यू में कुछ भी अलाउ नहीं है, ठीक है जी। अब आती है बारी जो नए पॉइंट्स हैं, जो कि भैया बहुत ही कम लोग मालूम है और करते भी बहुत कम लोग हैं। अगर आपको ये सही लगे तो आपको करना है, क्योंकि आपको पैसे लगाने पड़ेंगे इसमें। इसमें क्या, under section eighty C C D one B additional NPS, यानी कि national paving, national pension scheme वाला जो पॉइंट है वो है कि भैया बाद में आप एक सर्टेन एज के बाद आपको पेंशन मिलेगी, तो आप चाहो तो ये गवर्नमेंट के लिए नहीं है, नॉर्मल इंप्लॉइज भी इसको कर सकते हैं। तो इसमें आप पचास हज़ार डाल सकते हो। ऐसे ही एक और सेक्शन दिया गया है अंडर सेक्शन 80 सीसीडी एनपीएस लेकिन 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 ये 10 या 14 परसेंट ऑफ़ बेसिक और डीए होगा, लेकिन ये क्या करना पड़ेगा? इंप्लॉयर को करना पड़ेगा। अब इंप्लॉयर अपनी जेब से पैसा थोड़ी देगा, वो क्या करेगा? वो आपके सीटीसी में इस पैसे को इंक्लूड करेगा। तो अगर इंप्लॉयर ने आपके सीटीसी में ये पैसे इंक्लूड कर रखे हैं, समझना बात को, अगर इंप्लॉयर ने आपके सीटीसी में ये पैसे इंक्लूड कर रखे हैं तो आपके 10 या 14 परसेंट ये आपको अलाउ हो जाता है। अब क्योंकि अपन ने क्या माना था? अपन ने माना था भैया अपने पास बेसिक क्या है? साढ़े सात लाख है तो इसी का दस परसेंट ले लिया अपन ने, ठीक है? दस से चौदह के बीच में हो सकता है। तो बेसिक हमने माना था इस पंद्रह लाख में बेसिक हमारे पास साढ़े सात लाख है, इसका दस परसेंट। मैं मान के चल रहा हूँ पिछहत्तर हज़ार। आप में से कई लोग कह सकते हो कि भैया ज़रूरी थोड़ी कि पूरा ही हो। हाँ जी बिल्कुल, अगर पूरा नहीं होगा तो जो टैक्स स्ट्रक्चर बनेगा उतना टैक्स भरना पड़ेगा। मैं कह रहा हूँ कि अगर ये आप करते हो तो फिर आपका टैक्स बच सकता है, ठीक है। अब भैया अगर ये मेरी जेब से चला गया, क्योंकि मेरे को इन्वेस्ट करना पड़ेगा ना, इसमें तो इंप्लॉयर इन्वेस्ट करेगा लेकिन वो आपकी सीटीसी में इंक्लूडेड है तभी वो करेगा, ये सब अलाउ नहीं करते। अगर आपकी कंपनी अलाउ करती है तो इसका फायदा आपको जरूर उठाना। इसीलिए मैं क्या हमेशा कहता हूं अपनी सैलरी स्लिप को, अपने जो भी इंप्लॉइज इंप्लॉयर के इंप्लॉय के दौरान जो भी आपका रिलेशनशिप है उसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको क्लियरली जरूर पढ़िए, है ना। नाउ तो अगर आप ये दोनों करते हो तो यहां पर आपको मिल जाता है। अच्छा एक खास बात है इसमें, अंडर सेक्शन 80 सीसीडी जो है ये आपको न्यू टैक्स रिजीम में भी डिडक्शन के अंदर अलाउ है, ये बड़ी बात है, ठीक है। तो अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में हो तो आप इसको कर सकते हो। Now under section 80 D health insurance भी लगभग लगभग सबको पता होता है, अगर आपको नहीं पता तो गलत बात है, थोड़ा सा प्लीज इसके बारे में जरूर जानिए क्योंकि ये चीजें नॉर्मली सबको पता होती है। हेल्थ इंश्योरेंस एक तो आप अपना करा सकते हो तो उसके पच्चीस हजार तक मैक्सिमम, और आप अपने पेरेंट्स का भी करा सकते हो तो मैक्सिमम पचास हजार है, और आप कुछ मेडिकल एक्सपेंसेस पे भी आपको कुछ मिल जाता है। तो मैं मान के चल रहा हूं अगर आप पांच हजार भी कराते हो, दस हजार भी कराते हो, तो यहां पर ये अपने पास मैक्सिमम पांच हजार का लेकर चल रहे हैं अपन, तो पच्चीस प्लस पचास प्लस पांच यानी अस्सी हजार तक का आप हेल्थ इंश्योरेंस अगर पैसे खर्च कर रहे हो तो वो भी आपके सैलरी में से माइनस हो सकते हैं। मैं मान के चल रहा हूं कि आपने अगर नहीं किए, एटलीस्ट आप अपना तो करोगे, और ध्यान रखिएगा अपना जरूर कीजिए, हेल्थ इंश्योरेंस जरूर ले लीजिए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं आजकल, है ना। कोरोना आकर गया है, कब कौन सी बीमारी हो जाए, गर्मी बहुत ज्यादा पड़ रही है, नो वन नोज की कब क्या हो जाए, तो इसलिए प्लीज इंश्योरेंस जरूर लीजिए। तो भैया ये पच्चीस हजार मैं मान के चल रहा हूं कि आपने चलो पच्चीस हजार ले लिया, आपने पूरा नहीं लिया, है ना, आपके पेरेंट्स ने खुद का अपना ले रखा होगा तो चलो ठीक है कोई बात नहीं, आप सिर्फ पच्चीस ले लो। अदरवाइज अगर आप चाहो तो ये अगर आपके पास फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो ये पचास यहां जोड़ दोगे तो आपका बढ़ जाएगा, है ना। मोस्टली क्या होता है कि अभी हमारी मिडिल क्लास अमीर हो रही है तो उनके पेरेंट्स क्या है, गांव के हैं या तो किसान है, तो उनके पास अपनी इनकम वैसी नहीं है, तो वो लोग अपने पेरेंट्स का इंश्योरेंस कराकर भी अपने पैसे बचा सकते हैं। यही स्कीम है, यही चालाकीपन है, यही इंटेलोकॉमियंसपन है, समझ रहे हो, ठीक है ना। उसके बाद ये भी एक पॉइंट है जो बहुत कम लोगों को मालूम है, हालांकि मुझे इतनी उम्मीद है कि जो भी एजुकेशन लोन लेता होगा वो जब जिस भी बैंक से लेता होगा वो लोग इसको जरूर बता देते हैं, अगर नहीं बताते तो आपको ध्यान रखना है, इंटरेस्ट ऑन एजुकेशन लोन ये अंडर सेक्शन 80 के अंतर्गत आपके लिए विदाउट लिमिट, यानी जितने का भी लोन होगा वो आपकी सैलरी में से माइनस होने के लिए एलिजिबल है। मैं एग्जाम्पल के लिए लेकर चल रहा हूं कि भैया दस हजार है, अगर भैया ये पचास हजार हो तो, तो पचास हजार भी आप यहां लिख सकते हो। भैया एक लाख हो तो एक लाख भी लिख सकते हो, क्योंकि यहां नो लिमिट है, कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। नाउ एक और सेक्शन है, सेक्शन एट्टी ए ई बी। इसके अंदर ये होता है कि अगर आपने 2019 से लेकर 2023, ध्यान दीजिएगा 2019 से लेकर अगर 2023 के बीच में आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है और लोन पे खरीदा है तो उसका भी आप क्लेम कर सकते हो। लेकिन मैं मान के चल रहा हूं कि क्योंकि अब तो 2023 ओवर भी हो चुका है तो बहुत कम ही लोगों ने खरीदा है, बहुत ज्यादा लोगों के पास ये ऑप्शन नहीं होगा, लेकिन अगर अवेलेबल है तो आप इसका यूज कर सकते हो, है ना। पर क्योंकि अब मैं मान के चल रहा हूं कि भाई लोगों ने नहीं लिया होगा, अभी तो हमें ज्यादा पता भी नहीं था, तो नॉर्मली लोगों ने नहीं लिया होगा, तो इसलिए मैंने भी इसको नील रखा है, वरना आप चाहो तो ले सकते हो। अच्छा, अगर आप मान लीजिए सेविंग बैंक पे इंटरेस्ट कमाते हो तो एटीटीटीए के हिसाब से उस पर भी दस हजार तक का सेविंग बच जाता है। मैं लेकिन नॉर्मली आपको सैलरीड इंप्लॉयड के हिसाब से लेकर आया हूं, तो सैलरी के केस का कैसे कैसे आपका पैसा बचता है उसी के ऊपर हमारा डिस्कशन है। अब मान लीजिए अगर मैं अब इसकी कैलकुलेशन कर लूं तो देखिए यहां से अगर आप यहां जाते हो तो आपकी जो अब इनकम बन रही है, जो रेड में आ रही है टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम कितनी बन रही है भैया? पांच लाख। टैक्सेबल इनकम कितनी बन रही है भैया? पांच लाख। टैक्सेबल इनकम कितनी बन रही है भैया? पांच लाख। कैसे? दस लाख साठ तक अपन पहुंच गए थे यहां से, पंद्रह लाख में से नब्बे माइनस किए थे, चौदह दस, फिर उसके बाद अपन ने ये सारी चीजें माइनस की थी जिसमें इसको अपन ने नहीं लिया, अगर किसी के पास है तो वो ले सकता है, तो दस लाख साठ हजार तक। ध्यान दीजिएगा मैंने not taken लिखा है ना, तो ये लिया नहीं है, आपको लिख के इसलिए दिया है ताकि अगर मान लीजिए आप में से कोई आपके भैया है, आपके पेरेंट्स हैं, किसी को भी अगर ये मिलता है तो फिर वो यहाँ यूज कर सकते हो, तो ये और कम हो जाएगा, ये और कम हो जाएगा। फिर यहाँ पर ये आपको कोई अलाउ ही नहीं था तो ये चौदह लाख दस। फिर अपन यहाँ पर आए स्टैंडर्ड डिडक्शन अंडर सोलह में पचास हजार ओल्ड में भी अलाउ है, न्यू में भी अलाउ है, लेकिन यहाँ पर फिर भैया जी इंटरेस्ट ऑन होम लोन या लॉस ऑन लेटर प्रॉपर्टी वो भी अलाउ है, एटीसी का डिडक्शन भी अलाउ है, फिर एटीसीसी डी वाला जो है वन बी टू ये भी अलाउ है, देन उसके बाद अपने पास एटीई था वो भी अलाउ है, एटीई बी है, एटीडी है, ये सब हमको अलाउ है। तो हमने यहाँ पर ओल्ड ओल्ड टैक्स रिजीम में सब कुछ जब इन सबको माइनस किया, ध्यान दीजिएगा ये आपका बढ़ सकता है सर, ये इंक्रीज भी हो सकता है अगर आपने अपने पेरेंट्स का जोड़ लिया। ये वाला जो है एटीसीसी डी ये बहुत कम लोग ही होते हैं, अगर आपका एम्प्लॉयर आपको ये अलाउ करता है तो फिर ये आपको मिल जाएगा, है ना। ये एनपीएस वाला आप खुद कर सकते हो, मैंने खुद भी करवा रखा है, तो आप चाहो तो आप भी कर सकते हो, है ना, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने करवा तो आप भी करवाओ, एग्जाम्पल के लिए बोला है। अब यहां पर ये सब अलाउ नहीं है, लेकिन पिछहत्तर वाला यहां भी अलाउ है। तो अगर अब मैं इसमें से इसको माइनस करता हूं तो इनके टोटल इनकम कितनी आ रही है लास्ट में, बारह लाख पिचासी हजार, यानी कि बारह लाख पिचासी हजार पे इनको तो भैया टैक्स पे करना ही पड़ेगा, इनको क्या करना पड़ेगा, टैक्स पे करना ही पड़ेगा। और यहां पर देखिए, यहां पर देखिए to be paid, tax to be paid कितना हो गया, जीरो हो गया। यानी इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि ये कछुए और खरगोश की रेस है। शुरू में आपको लग रहा होगा कि भैया खरगोश जीत रहा है, लेकिन एंड में क्या पता चला कि कछुआ जीत गया है। अगर आपकी इनकम साढ़े सात लाख आठ लाख के आसपास है और आप ये वाला हिस्सा करते हो, जैसे इसमें अगर आपकी इनकम आठ लाख के आसपास है तो देखिए पंद्रह लाख में से ये वाला पैसा माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है रेशियो के ऊपर, इसलिए एग्जैक्ट अमाउंट आपके हिसाब से ही आप कैलकुलेट करना। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप आठ लाख एट लाख फोर्टी टू ऐसे समथिंग कुछ करते हो तो आपका न्यू टैक्स रिजीम से में भी टैक्स ज़ीरो हो सकता है। यहाँ के लिए आपको डिडक्शंस क्लेम करने पड़ेंगे, तभी आपको फिर ज़ीरो होगा, है ना? तो अगर आप ध्यान दोगे तो भैया इनिशियली हमको लग रहा था इसमें ज़्यादा खर्चा है और इसमें कम है, लेकिन अगर आप एक सैलरी एक परसेंटेज से आगे जा रही है तो 100 परसेंट आपके लिए ओल्ड टैक्स रिजीम ही बेनिफिट है, क्योंकि उसमें आपको बहुत सारे डिडक्शंस और एग्जेम्पशंस मिल जाते हैं। मैंने आपको एक पूरा फॉर्मेट बनाकर दिया है, आप चाहो तो इसमें फिगर्स अपने हिसाब से बदल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है जी। ये पूरे फिगर्स हैं और अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो एक प्यारी सी स्माइल भी कर सकते हो, ठीक है। अब इस स्माइल के बाद आप ज़रूर कह रहे होगे इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई है, तो अगर नहीं हुई है तो मुस्कुराइए ना, यही हमारा मोटो है, इसी के लिए वीडियो लाया गया है ताकि आप समझें, अपने पेरेंट्स, अपने भैया, अपने दीदी को समझाएँ। और अगर आप सैलरीड एम्प्लॉयड हैं तो आप थोड़ा सा अपने सैलरी के सिस्टम को समझें, उसके क्या डिडक्शंस हैं, क्या एग्जम्पशंस हैं, उसको समझिए, टैक्स बचाइए, क्योंकि मिडिल क्लास लोग बहुत मेहनत से पैसे कमाते हैं, है ना। तो एक एक पाई बहुत ज़रूरी है कि आप उसको संभाल के रखें, क्योंकि एक हादसा होता है और हमारी जेब से पैसे कहाँ गायब हो जाते हैं पता नहीं चलते, ठीक है। तो इस उम्मीद के साथ चलते हैं और एक प्यारा सा मोटो है, have smiles, spread smiles. Tata, bye bye.